बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी मज़ेदार सा मिनी bread pakora, जिसको कि आप रमज़ान में इफ्तार के लिए बनाकर तैयार कर सकते हो। बेहद आसान सी रेसिपी है। आप इसको एज ए इवनिंग स्नैक बना सकते हो, बच्चों को लंच बॉक्स में भी बनाकर दे सकते हो, या आप इनको एज ए सैंडविच भी सर्व कर सकते हो। बेहद आसान सी रेसिपी है। तो फिर चलिए फटाफट से रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैंने आधा किलो के जितने उबले हुए आलू लिए हैं। आलूओं को हम पहले इस तरह से मैश कर लेंगे। तो पोटैटो मैशर की मदद से या फिर हाथों से ही इनको अच्छी तरह से मैश कर लीजिए। बस आलूओं में जो है वो बड़े बड़े टुकड़े नहीं होने चाहिए। देखिए इस तरह से आलूओं को पहले मैश कर लीजिए, उनको एक साइड पर रख दीजिए। अब हम चलते हैं कुकिंग प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ पर एक पैन में सबसे पहले 1 से 2 टेबलस्पून की जितना ऑयल डालेंगे। ऑयल हमें ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना है। ऑयल को गर्म करने के बाद इसमें 1 टीस्पून कुटा हुआ धनिया, 1 टीस्पून ज़ीरा और 1/4 टीस्पून हींग ऐड कर लीजिए। हींग जो है वो डाइजेशन के लिए काफ़ी अच्छी होती है। थोड़ा सा स्टर करने के बाद हम इसमें 3 से 4 हरी मिर्चें बारीक कट की हुई, 1 इंच का अदरक का टुकड़ा डालेंगे बारीक सा कट किया हुआ। और इन मसालों को हम लो फ्लेम पर कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे। तो इन मसालों को हमें बहुत ज़्यादा भूनना नहीं है, बस कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लीजिए। उसके बाद हम इसमें आधा टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, आधा टीस्पून ज़ीरा पाउडर, आधा टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, आधा टीस्पून गरम मसाला और 1 टीस्पून कसूरी मेथी डालेंगे। लो फ्लेम पर इन मसालों को भी कुछ सेकंड के लिए स्टर कर लीजिए। तो गैस की फ्लेम को लो ही रखिएगा, वरना फिर मसाले जो है वो जल सकते हैं। अब हम इसमें ये बॉईल किए हुए और मैश किए हुए आलू ऐड करेंगे। 1 टीस्पून या टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक ऐड कर लीजिए और साथ ही बहुत सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे, इससे फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। मिला देंगे और अब हम लो टू मीडियम फ्लेम पर आलूओं को मसालों के साथ मिलाते हुए भूनेंगे। तो इनको अच्छी तरह से मैश करते हुए भून लीजिए। अच्छे से भूनने से आलू में फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा और बहुत ही मज़े का और चटपटा सा ये बनकर तैयार होगा। तो अब देखिए इस तरह से मैंने इसको मिक्स कर लिया है और अच्छी तरह से भून भी लिया है। अगर ज़रूरत पड़े तो आप इसके ऊपर 1 टेबलस्पून की जितना पानी का छींटा भी डाल सकते हो। 1 टीस्पून मैं इसमें चाट मसाला पाउडर ऐड कर रही हूँ। इसको भी अच्छी तरह से मिला दीजिए। और अब हमारी आलू की स्टफिंग जो है वो तैयार हो गई है। तो इसको रखते हैं एक साइड पर ताकि ये अच्छी तरह से ठंडी हो जाए। और यहाँ पर मैंने 2 कप के जितना बेसन लिया हुआ है। बेसन में हम कुछ पाउडर्ड मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले इसमें आधा टीस्पून या टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर लीजिए। 1/4 टीस्पून डालेंगे इसमें हल्दी का पाउडर और आधा टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर और आधा टीस्पून मैं इसमें अजवाइन ऐड कर रही हूँ, जो कि डाइजेशन के लिए काफ़ी अच्छी होती है। 1 टीस्पून इसमें कसूरी मेथी ऐड कर लीजिए और इन ड्राई इंग्रेडिएंट्स को बेसन के साथ पहले अच्छी तरह से मिला दीजिए। उसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो थोड़ा थोड़ा सा करके इसमें पानी ऐड कीजिए और इसका एक मीडियम कंसिस्टेंसी वाला बैटर बनाकर तैयार कर लीजिए।
तो एक बार में ही ज़्यादा पानी डालने से बेसन में जो है लम्स बन सकते हैं, इसलिए थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक लम्प फ्री मीडियम कंसिस्टेंसी वाला बैटर बनाकर तैयार कर लीजिए। अब देखिए ये अच्छे से मिक्स हो गया है। तो थोड़ा सा पानी मैं इसमें और ऐड कर रही हूँ इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने के लिए, और अच्छी तरह से इसको मिला करके 1 से 2 मिनट के लिए फेंट लीजिए। और अब देखिए हमारा बेसन का बैटर जो बनकर तैयार हो गया है। तो इसको हम कुछ देर के लिए एक साइड में रख देंगे ताकि बेसन जो है वो अच्छी तरह से फूल जाए। और अब हम यहाँ पर चटनी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो एक मिक्सी के जार में सबसे पहले एक मुट्ठी भरकर डालेंगे हरा धनिया, एक मुट्ठी ही इसमें पुदीना ऐड कर लीजिए और इसी के साथ इसमें आधा इंच का अदरक का टुकड़ा डालेंगे और 2 टेबलस्पून मैं इसमें भुना हुआ चना ऐड कर रही हूँ, आधा टीस्पून या टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और आधा टीस्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, 1 से 2 टेबलस्पून इसमें दही ऐड कर लीजिए और 3 से 4 हरी मिर्चें ऐड कर लीजिएगा और इनको अच्छी तरह से पीस लीजिए। देखिए इसकी थिक सी चटनी हमें बनाकर तैयार करनी है। इसको एक बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो इस चटनी को बहुत ज़्यादा रनी मत करिएगा, इस तरह से थिक सी चटनी बनाकर तैयार कर लीजिए। अब यहाँ पर मैंने कुछ वाइट bread के स्लाइसेस लिए हैं, इसकी जगह पर आप ब्राउन bread भी ले सकते हो। तो सबसे पहले हम इन bread को इस तरह से कट कर लेंगे, इनके किनारों को हम कट करके अलग कर देंगे। आप चाहो तो इनको इसी तरह से भी रहने दे सकते हो, लेकिन इनके किनारे थोड़े से हार्ड होते हैं तो इसलिए मैं इनको कट कर रही हूँ। और देखिए इस तरह से हमें सारे bread कट करके रख लेने हैं। फिर ये जो मिंट की चटनी हमने बनाई हुई थी इसको हम इस तरह से bread के ऊपर लगाएंगे, हर तरफ अच्छी तरह से फैलाते हुए इसकी एक थिक सी लेयर लगाएंगे bread के ऊपर। तो 2 bread के स्लाइस पर इस तरह से मिंट चटनी को लगाकर अच्छी तरह से फैला दीजिए। और बाकी के 2 ब्रेड स्लाइसेस पर हम टोमेटो केचप लगाएंगे। तो टोमेटो केचप लगाने से इसमें बहुत ही टैंगी और ज़बरदस्त सा फ्लेवर आएगा। तो इस तरह से फैलाते हुए एक थिन सी लेयर लगा दीजिए टोमेटो केचप की दोनों ब्रेड स्लाइसेस पर। और अब ये आलू का मसाला भी अच्छी तरह से ठंडा हो गया है। तो अब हम जो मिंट चटनी लगाई थी उस bread के ऊपर आलू के मसाले की एक थिक सी लेयर लगाएंगे। तो इस तरह से एक स्पून की मदद से इसको अच्छी तरह से हर तरफ फैला करके इसकी एक इवन सी लेयर बना दीजिए। तो आलू का मसाला जो है वो आप अपने पसंद के हिसाब से कम या ज़्यादा भी लगा सकते हो। और दोनों bread के स्लाइसेस पर हम इस तरह से आलू के मसाले को लगा करके अच्छी तरह से फैला करके इसको सेट कर देंगे। और टोमेटो केचप वाला जो bread है उसको हम इस तरह से इसके ऊपर फ्लिप कर देंगे और अच्छी तरह से इसको प्रेस कर दीजिए। और देखिए हमारा सैंडविच जो है वो बनकर तैयार हो गया है। तो अब हम इसको सेंटर में से इस तरह से कट करेंगे और इस तरह से देखिए हमारे पास 2 ट्रायंगल्स निकल कर आ गए हैं। आप चाहो तो इनको इसी तरह से एज ए सैंडविच भी सर्व कर सकते हो। बहुत ही मज़े के और बहुत ही टेस्टी ये बनकर तैयार होते हैं। दूसरे bread को भी मैंने इसी तरह से कट कर लिया है और अब हम इसको फिर से इस तरह से सेंटर में से कट करेंगे क्योंकि हम मिनी bread pakora बना रहे हैं।
तो इस तरह से देखिए मैंने इनको कट कर लिया है और इस तरह से आप इनको बच्चों को लंच बॉक्स में भी बनाकर दे सकते हो। इस तरह से आप इनको एज ए सैंडविच भी सर्व कर सकते हो। इसमें टोमेटो केचप का, मिंट चटनी का और आलू के मसाले का बहुत ही ज़बरदस्त सा फ्लेवर आता है। लेकिन हम इनका bread pakora बना रहे हैं तो ये बेसन का जो बैटर हमने तैयार करके रखा हुआ था उसमें 1/4 टीस्पून हम बेकिंग पाउडर ऐड करेंगे, अच्छी तरह से मिला देंगे। बेकिंग पाउडर डालने से हमारे bread pakora जो है वो बहुत ही फ्लफ़ी और सॉफ्ट बनकर तैयार होंगे। थोड़ा सा इसमें हरा धनिया ऐड कर लीजिए, अच्छी तरह से मिला दीजिए। और अब हम ये bread का एक ट्रायंगल उठाकर इस तरह से इसके किनारों को पहले बेसन के बैटर में डिप करेंगे। तो इनको थोड़ा थोड़ा सा ही डिप करिएगा और इस तरह से जो एक्स्ट्रा का बेसन है उसको हम निकाल देंगे। और अब हम इनको फ्राई कर लेंगे। तो फ्राई करने के लिए ऑयल को मीडियम टू हाई फ्लेम पर अच्छी तरह से गर्म करने के बाद गैस की फ्लेम को मीडियम कर लीजिए और एक एक bread के पकोड़े जो है वो इस तरह से बेसन में डिप करके डालते जाइए। तो कढ़ाई को जो है वो ओवर क्राउड मत करिएगा, जितने एक बार में आ रहे हैं उतने ही डालिए। और इनको डालते के साथ आपने कुछ देर में ही पलट देना है ताकि ये दोनों तरफ से अच्छी तरह से फ्राई हो सके और दोनों तरफ इन पर जो है वो इवन सा कलर आ सके। तो आपने इनको मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना है। तो 3 से 4 मिनट के लिए आप इनको मीडियम फ्लेम पर अलटते पलटते हुए फ्राई कर लीजिए। तो इनको फ्राई करने में बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, बहुत ही झटपट से और जल्दी से ये फ्राई हो जाते हैं। अब देखिए तकरीबन 4 से 5 मिनट हो गए हैं और हमारे bread pakora जो है वो अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं। तो इनको गर्मा गर्म से सर्व कर लेते हैं। बहुत ही मज़े के और बहुत ही ज़बरदस्त ये बनकर तैयार होते हैं। तो आप इनको रमज़ान में इफ्तार के लिए ज़रूर से ट्राई करिएगा। बेहद आसान सी और मज़ेदार सी रेसिपी है। और ये छोटे छोटे से ब्रेड पकोड़े दिखने में जितने ये ज़बरदस्त लग रहे हैं, खाने में उससे कहीं ज़्यादा ये मज़े के होते हैं। मिंट चटनी के साथ या फिर टोमेटो केचप के साथ आप इनको सर्व कर सकते हो। एज ए इवनिंग स्नैक भी आप इनको बना सकते हो। और अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो फिर इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और बहुत ही अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।